हाई मेरा नाम सुर्भी ग्रोवर है और मैं एक पाइलेट हूँ मैं पिछले 6 सालों से एक पाइलेट हूँ अगर आप भी पाइलेट बनना चाहती है तो मैं आपको बता सकती है पाइलेट बनने के स्टेप्स आप 12th क्लास के बाद ही पाइलेट बनने के लिए एलिजिबल है आपको बस 12 में साइन्स ट्रीम लेनी होगी और फिजिक्स और मैट्स में आपको सिर्फ 50% मार्क्स लाने होगे पाइलेट कोर्स रिसर्च करने से पहले आप पहले देखेंगे कि आप मेडिकली फिट हैं की नह यह Ministry of Civil Aviation के अंडर आता है जो सारी एरलाइन्स है उनके जो सारे रूल्स रेगुलेशन सब फॉलो होते हैं वो सारे Ministry of Civil Aviation ही बताते हैं वहां पर आप डॉक्टरों के नाम देखेंगे क्योंकि सारे डॉक्टर एविएशन मेडिकल स्पेशलिस नहीं होते तो क्लास 2 डॉक् होगा कि आप मेडिकली फिट हैं यह हुआ क्लास 2 डॉक्टर इसके बाद आपको क्लास 1 मेडिकल करना होगा जो फाइनली बताएगा कि आप पाइलेट के लिए एलिजिबर फुली हैं की नहीं क्लास 1 मेडिकल आने के बाद दो तरीके या तो आप सीधा फ्लाइंग स्कूल कीजिए जो आपको एक्जाम भी कराएंगे फ्लाइंग भी कराएंगे या आप फ्लाइंग पहले करना चाहते हैं या आप एक्जाम्स पहले करना चाहते हैं अगर आप एक्जाम्स पहले देना चाहते हैं वह आपको फ्लाइंग स्कूल जाने की ज़रत भी नहीं होगी पर आपको अपने आपको रिजिस्टर करना होगा computer नंबर आने के बाद आपने अपने आपको तयार करना होगा exams के लिए CPL कहते हैं इस course को commercial pilot license course and finally इस course में आपको सारे exam भी clear करने और 200 घंटे की flying भी चाहिए exams आप clear कर सकते हैं पहले लेकिन इनकी expiry date है तो ऐसा ना हो कि आप पहले exam clear कर ले दो साल बात फिर आप सोचे कि अब मैं flying शुरू करती हूँ क्योंकि exams आपके expire हो जाएंगे आपको फिर से देने पड़ेंगे तो जो generally airlines भी suggest करती हैं और जो मैं भी suggest करूँगी कि आप दोनों साथ-साथ करिए आप ऐसा flying institute join कीजिए जो आपको exams कराते हैं जो आपको ground classes भी देते हैं exams में हमारे जो courses होंगे वो होंगे meteorology जो weather के बारे में हमें समझाया जाता है क्योंकि pilot के लिए वो सबसे जादा जरूरी है हमें बताया जाएगा navigation के बारे में कि हमें एक जगा से दूसरी जगा कैसे पहुंचना है तीसरा जो हमारा होगा वो aircraft specific होगा technical पढ़ाई समझेंगे कि aircraft का engine कैसे काम करता है क्या उसके पीछे theory है कौन सब principle से एक aircraft उडान भरता है ये सब पढ़ने के बाद हम आएंगे air regulation पे air regulation मतलब हवा के rules जैसे traffic rules होते हैं सडग पे वैसे हवा में भी rules होते हैं हम अपनी मर्जी से कहीं पर भी नहीं जा सकते हैं तो air regulation हर country के अलग होते हैं इंडिया में काफी सारे से इंस्टिट्यूट्स हैं government भी है private भी हैं जिनका rate per hour के हिसाब से अलग होता है अगर आप एक proper CPL course लेना चाहते हैं उसमें आपकी accommodation उसमें आपका ground school, flying guards, सब कुछ included होता है खर्चा अगर आप government institute से करते हैं और प्राइवेट से करते हैं approximately 35 lakh से यह कॉस्टिंग शुरू होती है इट केन गो अप टिल 1 करोर depending आप किस institute को जॉइन करते हैं क्या-क्या facilities अवेल करते हैं और क्या-क्या convenience अवेल करना चाहते हैं जॉब अप्लाइ करने के लिए procedure है उसमें भी सिरफ interview नहीं होता जा आप cadet program से के थू जाएं या आप course करने के बाद फिर job के लिए apply करें जो interview process होगा that is not just an interview उसमें आपका hand-eye coordination भी किया जाएगा तो hand-eye coordination बेटर करने के लिए video games खेलना बहुत ही बड़ी option है जो आपका round होता है first round उसमें तो written exam होगा जिसमें आपके 12th के लिए physics and maths के उपर questions पूछे जाएंगे second round जो होगा ये clear करने के बाद वो होगा video game type 1 test उसके बाद आपका problem solving technique देखी जाती है analyze की जाती है कि अगर आपको काफी सारी multitasking दी जाए तो आप उस चीज़ को कैसे handle करते हैं अब क्या चीज प्रायोरिटाइस करते हैं ये सारी चीज़ों पे आपको वो analyze करके आपका assessment करते हैं जिसके बाद आप तीसरे stage में पहुंचते हैं जो होता है personal interview जिसमें वो आपसे face to face सवाल पूछते हैं job के लिए कुछ airlines पहले से ही cadet program के ऐसे कुछ program आपको suggest करती हैं जिनसे आपकी job पहले से ही assured होती है इसको कहते हैं LOI letter of intent कि अगर आपने अपना दियावा ये course एक particular time frame में खतम किया और successfully सारे checks आपने complete करे तो वो airline आपको job देगी अगर आपको इस दौरान इस method से नहीं जाना है तो दूसरा तरीका है जैसे हम normally jobs के लिए apply करते हैं हम ये course खतम करेंगे और फिर हम देखेंगे कि कौन सी airline jobs के लिए लोगों को recruit कर रही हैं ये हम online भी पता कर सकते हैं newspaper में भी आड आती है और ये normal तरीका होता है जिसमें interview, group discussion ये सारा कुछ आपके वो documentation चेक करते हैं उसी के बाद आपको contract offer किया जाता है challenges के अगर हम बात करें कि पाइलेट को डर नहीं लगता सबको डर लगता होगा पर पाइलेट की जो training है वो सी डर को काबू में रखने के लिए की जाती है हमारी जो training होती है वो simulator based भी काफी सारी होती है जिसमें हमको हर तरीके की emergency हैंडल करनी सिखाई जाती है और उस simulator में आप काफी सारे घंटे बिताते हैं जिसमें instructor आपको समझाते हैं सारे normal procedure और सारे abnormal procedure तो जब passengers on board होते हैं हम emergencies practice नहीं करते हैं बट हम simulators में सारी emergencies practice करते हैं कि जिस दिन actual emergency हो in the aircraft हमें पता हो exactly क्या step follow करने है और कैसे सब कुछ सही सलामत सही नीचे पहुंचना है तो अगर आप भी पाइलेट बनना चाहती हैं तो मैंने आपको बताए पाइलेट बनने के steps तो चलिए उड़ाइए मेरे साथ